हलो दोस्तों सोगत है आपका अपने चैनल एक्जामेजान पे तो युगाफरसे में हाजिर हूँ 7 जून 2021 के इंपॉर्टिन इवेंट्स के साथ आप कम्प्लीट वीडियो धान से देखें क्योंकि लाश में आपको दो कोशन के जवाब देने हैं आज का पहला कोशन है वर्ड इन्वार्मेंट डे विस्व पर्यावरर दिवस यह हर वर्स किस डेट को मना जाता है तो वर्ड इन्वार्मेंट डे यह हर वर्स मना जाता है पाच जून को कब पाच जून यह देख लिजिए हर वर्स फिफ्ट जून को वर्ड इन्वार्मेंट Day मना जाता है 2021 में World Environment Day का theme क्या है Re-Imagine, Recreate, Restore तो theme आद रिखेगा Re-Imagine, Recreate, Restore ये World Environment Day का theme है World Environment Day पहली बार कब observe किया गया था 1974 में उस समय इसका slogan था Only One Earth सिर्फ एक ही प्रिथवी है ये फिर्फ जुन को क्यों मना जाता है World Environment Day क्योंकि Human Environment पर Stock Home Conference हुई थी 5 जुन से सुरुआत हुई थी 1972 में तो इसलिए 5 जुन को हर बार World Environment मना जाता है ने कोशन है Sustainable Urban Development के लिए Sustainable Urban Development के लिए इंडिया दोरा किस कंटीज साथ Memorinum of Corporation पर साइन किया गया है तो Sustainable Urban Development की फिल्ड में Corporation के लिए इंडिया और जापान ने इंडिया और जापान ने Memorinum of Corporation पर साइन किया है यह देख लिए रिसेंटली कैबिनेट ने और जापान के साथ Sustainable Urban Development के लिए एक Memorinum of Corporation साइन किया है यानि इंडिया में जो सिटीज हैं वहाँ पर Sustainable Urban Development किया जाए इसके लिए इंडिया की तरफ से Ministry of Housing and Urban Affairs द्वारा साइन किया गया है जापान गवर्मेंट के साथ एक Memorinum of Corporation तो Sustainable Urban Development Memorinum of Corporation भी जापान इतना याद रखीगा बस जापान की कैपिल क्या है टोक्यो करिंसी क्या है येन जापान के प्राइमिस्टर कोन है योशी हिदे सुगा और याद रखीगा जापान में जबसे नए Emperor बने है नरू ही तो तबसे जापान में रिवा एरा की स्टार्टिंग हो गई है ये आप मैप में देख सकते हैं जापान जहां टोक्यो उलम्पिक होने इस बार ने कोशन है एसिया की पहली International Memory Studies Workshop किसने होश्ट की है तो एसिया में पहली बार International Memory Studies Workshop ये IIT मदरास ने होश्ट की है किसने IIT मदरास ने IIT मदरास दोरा एसिया की पहली International Memory Studies Workshop को होश्ट किया गया है International Memory Studies Workshop देखिए ये यादों को संजो के रखने की एक बात है International Memory Studies Association जो की Amsterdam में है उसके द्वारा इस workshop और्गनाईस के रता है एसिया में पहली बार International Memory Studies वरक्शॉप और्गनाईस की गई है किसने और्गनाईस की है IIT मदरास बस इतना याद रख़ेगा एसिया की पहली International Memory Studies वरक्शॉप IIT मदरास ने खोष्ट की है ने कोर्शन है Global 150 Cities Index for Financial Attractiveness Ranking इसको किसी डी ने टॉप किया है तो Financial Attractiveness के मामले में 150 सहरों में मैनामा टॉप पर है कि देखिए मैनामा जो कि बहरीन की कैपिटल है वो Financial Attractiveness के मामले में 150 सहरों में टॉप पर है ये Financial Attractiveness की रैंकिंग कौन जारी करता है इंडेक्स कौन जारी करता है तो AIRINC दौरा जारी कियाता है इतना याद रखिएगा तो मैनामा ने टॉप किया है Financial Attractiveness के मामले में किसी भी कंट्री की Financial Attractiveness कुछ पैरामिटर्स हैं जैसे Salary Level, Cost of Living और Taxes के अधार पर चेक्षिए आती है तो याद रखिएगा Global 150 Cities Index for Financial Attractiveness मैनामा ने इसको टॉप किया है और इंडिया से सिर्फ इस रैंकिंग में दो सहरों को सामिल किया गया है नियू देली और मॉंबाई AIRINC 1954 से ये International Mobility की फिल्ड में काम कर रहा है Hong Kong, Brussels, London में अच्छी तरह से ये कारे रथ है एक्जाम में आप से पूछ सकते हैं कि Financial Attractiveness की मामले में जो मेना रीजन है Middle East and North Africa उससे कितने सिटीज सामिल किया गया है तो 7 सिटीज को सामिल किया गया है मेना रीजन से ने कोशन है Cross Border Payment के लिए Swift GPI Instant Facility Provide करने वाला Swift GPI Instant Facility Provide करने वाला Asia Pacific का पहला बैंक को बन गया है तो Swift GPI Instant Facility Provide करने वाला Asia का पहला बैंक बन गया है Asia Pacific का पहला बैंक बन गया है ICIC Bank ये दिख लिजिए ICIC Bank Asia Pacific Region का पहला बैंक हो गया है जो कि इंडिया में अपने Beneficiaries को Swiss GPI Instant Facility provide करेगा Swiss GPI Instant Facility क्या होता है देखे अगर International Payment आपके account में transfer करना है तो इसके लिए Swiss Code necessary होता है तो ACA Pacific से कोई भी अगर ICCA Bank के account में पैसा भीजना चाहता होगा तो ACA Pacific छेत्र में ICCA Bank पहला bank बन गया है इसने Swiss GPI Instant Facility प्रवाइड की है और वर्ड में ये दूसरा बैंक है तो इतना याद रखेगा ICIC बैंक के बात करें तो 1994 में स्थापना हुई थी वरोधरा में इसका headquarter है सोरी अब नहीं है इसका headquarter वरोधरा में मुंबाई में इसका headquarter है CEO है संदीब बक्षी ICIC बैंक का full form देख लिजी इंडिया का largest IPO किस payment company द्वरा के जाने वाला है तो इंडिया में largest IPO जारी किया जाने वाला है पेटियम द्वरा पेटियम इंडिया का largest IPO जारी करने जा रहा है लग बग कि अपने पहले IPO से यानि IPO तो पहली जारी कहता है 不ेर्रियम का जो IPO होगा व rela stra Hiru सो करोड यह कमाएगा कमाएगा नहीं मलब की फंड इखट्टा करेगा अपने इससे पहले 2010 में कोल इंडिया लिम्टेंड ने 15,000 करोड का आई प्यो जारी किया था तो इंडिया का लार्जेस्ट आई पर जारी करेगा पेटियम पेटियम के बात करें 2009 में स्थापना हुई थ होशन है हीडल बर्क सीमेंट किसे का सिमेंट घृटल की सेखंट लार्जस्ट सहिश्ट्मइन बेट्र है है हीडल रख चा स्थाफ़ जिसने का कि वर्ड में पहली बार CO2 neutral cement plant वो 2030 तक बना देगा यानि Heidelberg का जो cement plan होगा वो carbon dioxide neutral होगा यानि जितनी ये carbon dioxide पैदा करेंगे उतनी absorb कर लेंगे तो वर्ड का पहला CO2 neutral carbon plant किसका होगा Heidelberg cement का Heidelberg cement कहां की firm है Sweden की company है इतना याद रखेगा ये वर्ड की second largest cement producer है तो first कौन सी है Switzerland की एक company है ये देख लीजिए Lafarze Holesim Lafarze Holesim Switzerland की cement company है वर्ड की first manufacturer है cement के वालने में बाकी Sweden की बात करें तो stock home इसकी capital है currency है क्रोना और प्राइम इस्टर कौन है Stephen Loughman तो Heidelberg ग्याद रखेगा वर्ड की second largest manufacturer है 2030 तक अपने जो cement उत्वादन plant है उसको carbon neutral बना देगी next question है NGT द्वरा किस state को order दिया गया है कि विश्वामित्र river action plan को implement करें तो विश्वामित्र river action plan ये गुजरात का river action plan है NGT ने इनसे ही कहा है NGT द्वरा वर्ड़ोद्रा municipal corporation को कहा गया है कि जल्दी से जल्दी विश्वामित्र river action plan को implement करें इंडिया में जो सबसे अदा 351 प्रदूसित नदियां है उसमें से विश्वामित्र नदी भी एक है विश्वामित्र नदी धाधर river की एक ट्रिब्यूट्री है किसकी धाधर river की धाधर river गुजरात में भैठती है जिसकी ट्रिब्यूट्री है विश्वामित्र river और विश्वामित्र river action plan इसको implement को कर रहा है वर्ड़ोद्रा municipal corporation जिसके लिए NGT ने guidance दिया है या फिर डिरेक् national act जो की दोजादस में पास हुआ था उसी की द्वारा अक्टूबर दोजादस में NGT की स्थापना हुई थी याद रखेगा सबसे पहले NGT जैसी बौडी न्यूजलेंड में स्थापित की थी इंडिया थर्ड कंटी होड में ऐसा करने वाली और पहली developing कंटी NGT की sitting जो ह से न्याय करता है IPC और CRPC से बंदा नहीं है कि ने कोशन है कि 2021 का international business book of the year award नितिन राकेश और जेरी विंड को मिला है कि का international business book of the year award नितिन राकेश और जेरी विंड को मिला है आपको तना international business book of the year award कब से शुरूआ थूए थी इसकी तो international business book of the year award 2005 से इसकी शुरूआ थूए थी बिजनेस की फिल्ड में अच्छी book लिखने वाले को यह दिया आता है यह देख लिए यह है नितिन राकेश और जेरी विंड इनको 2021 का international business book of the year award मिला है तो नितिन राकेश और जेरी विंड किस पुस्तक के लिए मिला है इनको business book of the year award तो इनके famous book है जिसका नाम है transformation in the time of crisis तो एक्जाम में आप से पूछ सकते हैं कि transformation in the time of crisis किस की book है तो नितिन राकेश और जेरी विंड की book है जिसके लिए इनको international business book of the year award मिला है बाकिया दे सकते हैं 2005 से यह award दिया रहा है 30,000 पाउंड रियाते हैं लंदन में located है यह award की firm यह question है times की 50 most desirable men's 2020 list को किसने टॉप किया है तो 50 most desirable men's की list 2020 में टॉप की है सुसान सिंग राजबूत ने बाग की आप यहां देख सकते हैं total 40 celebrities को समयल किया गया second number पे कौन है आदित्राव कपूर है नमबर तीन पे विक्की राय कौसल विक्की कौसल है तो इंडिया से ही है बसना रखिए का time magazine की जो 50 most desirable men's की list है उसको टॉप किया किसने सुसान सिंग राजबूत ने IEPFA Investor Education and Protection Fund Authority इसकी एक सौट फिल्म है हिसाब की किताब इसके 6 module किसने लाँच के हैं तो हिसाब की किताब ये एक सौट फिल्म है इसके 6 module लाँच के हैं अनुराग ठाकुर ने किसने अनुराग ठाकुर ये दिख लिए अनुराग ठाकुर है ये minister of state है for corporate affairs and finance ministry अनुराग ठा अनुराग ठाकुर दरा हिसाब की किताब जो की सौट फिल्म है उसके 6 module रिलीस किये गए हैं ये हिसाब की किताब सौट फिल्म किसने बनाई है common service center ने बनाई है और पाच-पाच मिनिट की सिक्स सौट फिल्म है हिसाब की किताब जिसमें budget और सेविंग के विसमें बताया ग क्राउइट के गए तो इंडियन ऐरफोर्स के नय वाइश चीफ पर नहैं विवेक राम चौधरी ये देख लीजिए ये हें विवेक ह्राम लेकिन जो एयर फोर्स का सिंडर कमांड है उसका हेड कोटर है प्रियाग राज में तो यह सब चीज़ें इंपोर्टेंट हैं इंडियान एयर फोर्स के बात करें बॉकर प्राइज जीता है तो आध रिखेगा डेविड ड्यूप यह है डेविड ड्यूप जिन्हों ने अपनी नौवल आट नाइट ओल ब्लड इस ब्लैक एक्जाम में आप से पूश सकते हैं एक नौवल है एक नाइट औल ब्लड इस बैक इसके राइटर कौन है या फिर इस तरह से कोशों सकते हैं कि इस बार का जो इंटरनेशनल बैन बुकर प्राइज है वो दिया गया है एट नाइट अल ब्लड इस ब्लैक इस नॉवल के लिए इसके राइटर कौन है तो डेविड ड्यूप डेविड डियूप की यह बुक है एट नाइट ऑल ब्लड इस बैक जिसके लिए इनको Booker Prize दिया गया है, Booker Prize इंग्लिस की किसी novel के लिए दिया आता है, सॉरी, किसी और भासा की novel को इंग्लिस में translate करने के लिए दिया आता है, तो French में इन्होंने ये novel लिखी थी, David Duke ने, इसको इंग्लिस में translate किया गया है, इन्होंने इसको ट्रांसलेट किया है इंटरनेशनल मैन बुकर प्राइस 2005 से दिया रहा है सबसे पहले अलबानिया की एक राइटर है स्माइल कदर है उनको दिया गया था इंटरनेशनल मैन बुकर प्राइस इंग्लिस की नॉवल को दिया रहता है यानि इंग्लिस में वो नौविल होनी चाहिए तो पहले ये फ्रेंच लेंग में दूनी थी अब ये इंग्लिस में हो गई तो नाम या रखेगा डेविड ड्यूप फर्ष्ट फ्रेंच नागरिक हैं जिनको ये मैन बुकर प्राइस दिया गया है ने कोशन है और बेद वरा स स्वाइब कर सके सकतर को सोलह हजा करोंड दी ग Bangladesh को सोलह बेंग और पर सके एक साले क्लिए और पर इसमेंपर ये बटर नसरे में है इसे में की ट्रिंटित क Hee कर दिया था हमारी लिए इंपोर्टेंट है सिद्भी इस्मॉल इंडेस्ट्री डिल्लमेंट बैंक ऑफ इंडिया सेकेंड अप्रेल नाइंटीन नाइटी को इस्थाफना हुई थी हेड़कॉर्टर बहुत पुस्ते हैं लखनों में है चेर्पायन कौन है चेर्मेन एंडी है स चीवा एस रमन नया कोशन है एफटी अफ फिनांसियल एक्सेंट टास्फोर का जो रिजनल ऑफिस है एस्या में एस्या पैसिफिक ग्रूप ऑन मॉनी लॉंडिंग इसने किस कंट्री की इनहांस्ट फॉलो अप स्टेटस को रिटेन रखा है तो इनहांस्ट फॉलो अप यह देख लीजिए जो एफटी अफ का एसिया पैसिफिक ग्रूप है उसने पाकिस्तान को इनहांस्ट फॉलो अप स्टेटस में रखा है मतलब क्या है यह काम तो कर रहे हैं मनी लॉंडिंग और टेरर फैनेंसिंग को रोकने के लिए लेकिन इनका फॉलो अप लेना बहुत पर निगरानी करने वाली इंटर गवर्मेंटल बॉडी है जी सेवन के रिकमेंडेशन पर 1989 में इसकी स्थापना हुई थी एफटी अफ में 37 मेंबर हैं इंडिया भी इसका मेंबर है और हर वर्स तीन बार इसकी मीटिंग होती है एक्जाम में आप से पूसकते हैं तो जहां साल यानि 1945 में इसकी स्थापना होगी थी बेटन वुच संस्था कहते हैं ना इनको दोनों को इसले चर्चा में है क्योंकि इंडिया की जानीवानी एकनौमिस्ट और आइम एफ की एचार डिपार्टमेंट की हेड कल्पना कोचर अगले में रिटायर हो रही है पिछले 30 वर रिटायर हो जाएंगी आइम एक की बागतर है तो दिसंबर 1945 में सापना हुई थी हेड़कॉर्टर है वासिंग्टन डीसी में एंडी कौन है क्रिश्टिलीना जोर्जीवा और चीफ एकनौमिस्ट है गीता गोपिनाथ आइम एप में 190 कंटी मेंबर है रिसेंट कॉन मना है म आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे जल्दी मिलते हैं आप से में नेक्स्ट वीडियो में तर तक लिए टेक केर गुडबाय और जाए